प्रावेट स्कूलों के मनमाने ढंग से फीस लिये जाने के विरोध में सडकों पर उत्रे अविभावक राजधानी के अविभावकों ने पाटली पुत्र इंटरनेशनल स्कूल प्रबंधं की ओर से लॉकडाउन पिरियट के दौरान का ट्रांस्पोर्टेशन फीस और मिस्लेनियस चार्जेज लिये जाने के विरोध में घंटों सडक को जाम रखा जबूर हो गया इस बात को लेकरके के यह लोग ना प्रेशराइज कर रहे है जो की ग्वश्य तरफ से यह रूज लेकर प्रेशराइज करना पी के लिए पे लिए इंडिरेकल प्रेशराइज कर रहे हैं हमारे बच्चों को एक्जाएं ले टेस्ट में आपियर नहीं होने बच्चे भी आपस में डिसकुर्शन कर रहे हैं कि तुम्हारे परेंस पी नहीं दिया, तो ये लोग ऑनलाइन क्लासे क्यों दे रहे हैं, फिर हम लोग ऑनलाइन क्लासे को बॉइकट करके, उसके वेज़े से हमारे बच्चों के पर भी असर पर रहे हैं, हमारे बच्चे उसके पैसे मांगे जा रहे हैं, तिसमारे बुच्चे मुट्य कर रहे हैं, क्यों दिया? में बच्चे जबरदस्ती प्रेशराइस करके राकाथ बच्चे क्या पढ़ाई कराइगे बच्चे में टोरचर हो रहा है इस वात को लेकर बच्चे अधरवाइस पुछ रहा है कि हमें क्यों टेस्स नहीं दिया कर दो सारे श्रेक्रासमेट्स और आपस तुम क्यों नहीं टेस्ट दे रहे हो, तुमारे पेडिने नहीं पेडिया, यह बहुत गलत असर पर रहा है, बहुत लेगिटिव इंपक्ट है, इसके लिए हम लोगों को भी इंफॉर्म नहीं किया गया, हम लोगों के पास इसकी क्लास टीचर्स का कॉल आता है, कि की रहा ओर रहा हम लोगों कोई चर्ज देने मउँ समझार है, ना तन प्षी है, ना कंप्पीटर लेब हो गया, ho laver डेंगे बाकि कोई पीचार्ज है, जान पनाने विए दो ह्ताव कि द्यां गया है, प्च्शेक बनाने कि इतने बारा साथ हम लोग बच्चे पढ़ा रहे हैं इतने दी से कभी हमने इस बात पर नहीं किया कि हम लोग को माप किया जाए आपने बच्चे के बाधियन हूँ और मेरे बच्चे हैं और इतना बोलते हैं तिके आप मेरा पैसा दिया पर मेरे पास आर्टी मेला जाता हूँ और मेरे पूलटी में प्राव जोगी आप वेप कर दीजे बात ऐसा कुछ अलो जो चैने का तैयार नहीं है वह आपको बाट को पूरा पैसा देना पड़ेगा राप दो अप्लिकेंगे तो देखने का मतलब यह होग है कि आपको फिर अ तो इस यह बात है, इसलिए मैं खड़ा हुगा हुग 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 है